दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel DMC EDUCATION में। आज मैं आपको बिहार पॉलिटेक्निक से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी के केंद्र का तापमान है लगभग, तो इसका आंसर हो जाएगा ए चार हज़ार डिग्री सेल्सियस, जो कि आप फोटो में देख सकते हैं कि पृथ्वी के सबसे अंदर का भाग जो होता है उसका अधिकतम तापमान चार हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हमारे ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रमा। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? तो इसका आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की इकाई होता है, विभवांतर का वोल्ट होता है। अगला क्वेश्चन है, हवा द्वारा ग्रहित ऊर्जा है, तो हवा द्वारा गतिज ऊर्जा होता है। अगर यही स्थितिज ऊर्जा की बात किया जाए तो नदी में रुकी हुई पानी में स्थितिज ऊर्जा होता है। अगला क्वेश्चन है, गतिज ऊर्जा का सूत्र, तो गतिज ऊर्जा का सूत्र हो जाएगा के बराबर वन बटा टू एम वी स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, गतिज घर्षण बल चरम घर्षण बल से होता है, तो चरम घर्षण बल से छोटा होता है, इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में रॉकेट में गतिशील व्यक्ति में होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा गतिज ऊर्जा। अंतरिक्ष में रॉकेट में गतिशील व्यक्ति में होता है गतिज ऊर्जा, जैसे कि आप देख सकते हैं ये रॉकेट है, इसके अंदर जो व्यक्ति बैठे हुए हैं उसमें गतिज ऊर्जा होता है। अगला क्वेश्चन है, पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति होती है, तो पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ सरल रेखा हो तो राशियां होगी, तो राशियां व्युत्क्रमानुपाती होगा। यह बिहार पॉलिटेक्निक 2008 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, प्रोटॉन सदृश्य होता है, तो प्रोटॉन सदृश्य होता है हाइड्रोजन के नाभिक में। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक भी होते हैं और हाइड्रोजन की खोज कैवेंडिश ने किया था। इसमें देख लीजिए प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन इसी तरह रहता है और इसके बीच में नाभिक होता है। अगला क्वेश्चन
अगला क्वेश्चन है, फॉस्फोरस का सबसे अस्थायी अपरूप कौन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लाल फॉस्फोरस। लाल फॉस्फोरस सबसे अस्थायी होता है। तो लाल फॉस्फोरस को आप फोटो में देख सकते हैं, जो दर्शाया हुआ लाल फॉस्फोरस ही है। अगला है, लाल फॉस्फोरस एवं श्वेत फॉस्फोरस में अंतर। तो इसका इससे रिलेटिव एक क्वेश्चन पॉलिटेक्निक में जरूर पूछा जाता है। तो इसमें यह लाल फॉस्फोरस कम क्रियाशील तथा अधिक अस्थायी होता है, जबकि श्वेत फास्फोरस अधिक क्रियाशील तथा कम अस्थायी होता है।
यह पी फोर अणु का जटिल बहुलक है, जबकि श्वेत फास्फोरस अणु का अणुसूत्र पी फोर होता है। लाल फास्फोरस गंधहीन होता है और श्वेत फास्फोरस गंध लहसुन की जैसा होता है। लाल फास्फोरस विषैला नहीं होता है और श्वेत फास्फोरस विषैला होता है। लाल फास्फोरस का विशिष्ट घनत्व दो दशमलव वन है, जबकि श्वेत फास्फोरस का घनत्व वन दशमलव आठ है। यह घनत्व लाल फास्फोरस कार्बन डाइसल्फाइड में अघुलनशील होता है, जबकि श्वेत फास्फोरस कार्बन डाइसल्फाइड में घुलनशील होता है। वहीं लाल फास्फोरस या भंगुर होता है, जबकि श्वेत फास्फोरस या मोम जैसा मुलायम होता है। तो यह लाल फास्फोरस एवं श्वेत फास्फोरस में अंतर आप जरूर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, रक्त का पीएच मान होता है। तो रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। जिसका पीएच मान सात से कम होता है वह अम्लीय होता है और जिसका पीएच मान सात से अधिक होता है वह क्षारीय होता है। तो अगला क्वेश्चन है, वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है। तो वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण एनोड पर होता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन प्राथमिक ईंधन नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा कोल गैस। कोल गैस प्राथमिक ईंधन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन की गैसीय मिश्रण को क्या कहते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन की गैसीय मिश्रण को वायु अंगार गैस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है? तो इसका आंसर हो जाएगा विस्थापन, द्रव्यमान, कार्य और ऊर्जा अदिश राशि होता है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी से किसी वस्तु का पलायन वेग किस पे निर्भर करता है? तो वस्तु के द्रव्यमान से स्वतंत्र होता है, वह उसे द्रव्यमान पर निर्भर नहीं रहता है, वह वस्तु से स्वतंत्र होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि का कारक है ध्वनि का परावर्तन, यानी कि जब आप बोलते हैं और अगर किसी वस्तु से टकरा कर लौटता है तो उसे ध्वनि का परावर्तन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगे होती है। तो ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य होती है और यही पूछ लिया जाए ध्वनि कैसे उत्पन्न होता है तो कंपन करने से उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन लोहे का अयस्क नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा मैलेकाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और सिडेराइट, यह लोहे का अयस्क होता है। अगला क्वेश्चन है, उष्मा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो उष्मा का एसआई मात्रक जूल होता है। वहीं वाट तो शक्ति का मात्रक वाट होता है। अगला क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष को दूर किया जाता है। तो निकट दृष्टि दोष को अवतल लेंस द्वारा दूर किया जाता है। वहीं दूरदृष्टि को उत्तल लेंस द्वारा दूर किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, दूरदृष्टि जिसे दूर किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तल लेंस द्वारा। और आगे बताए थे आपको दूरदृष्टि दोष को हाइपर मायो हाइपर मायोपिया और निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कमिंदार घड़ी में संचित ऊर्जा होती है तो कमिंदार घड़ी में संचित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, लोहा का सबसे अधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो लोहा का सबसे अधिक शुद्ध रूप पिटुआ लोहा होता है, पिटुआ लोहा सबसे शुद्ध होता है। अगला क्वेश्चन है, किसी परमाणु में समान संख्या में पाए जाने वाले मौलिक कण कौन कौन से होते हैं? तो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन एवं इलेक्ट्रॉन होते हैं। जैसे कि फोटो में दर्शाया गया है कि किसी कोई परमाणु है और इसमें तीन कण है, जैसे प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, और इन सब के बीच में जो होता है वह नाभिक होता है, जिसे न्यूक्लियस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर होगा बी, परमाणु द्रव्य।
मेंडलीफ के द्वारा दिया हुआ आवर्त सारणी यही था, जिसमें पहला था हाइड्रोजन और दूसरा था लिथियम और तीसरा था सोडियम और चौथा था पोटेशियम और पांचवा था रुबेरियम। और इसमें अगला क्वेश्चन है, किसकी भेदन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा अल्फा किरण। अल्फा किरण की भेदन क्षमता सबसे अधिक होती है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि ध्वनि तरंग का वेग सबसे अधिक होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ठोस में, और सबसे कम किसमें होता है? तो गैस में। वहीं मध्यम की बात किया जाए तो द्रव्य में माध्यम में होता है।